नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि alcipro tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, alcipro tablet को कैसे लेना चाहिए और alcipro tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि alcipro tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। एल्सिप्रो एक ब्रांड नेम है। alcipro tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सिप्रोफ्लोक्सासिन होता है। alcipro tablet 250 mg व 500 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। alcipro tablet एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फेफड़ों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खांसी होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक, गले या त्वचा पर इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर alcipro tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा त्वचा पर कोई फोड़ा फुंसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर alcipro tablet को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर alcipro tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर आपको alcipro tablet को लेने की सलाह दे सकता है। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में alcipro tablet की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में alcipro tablet की वजह से कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, दस्त होना, त्वचा पर रैशेस और लिवर एंजाइम ज़्यादा हो सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति को alcipro tablet को लेने के बाद आंखों या त्वचा का पीला पड़ना, भूख कम लगना, सांस लेने में दिक्कत, मुंह, गले, होठों या त्वचा पर सूजन, त्वचा पर खुजली या त्वचा पर रैशेस होते हैं तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण एलर्जिक रिएक्शन या लिवर डैमेज होने के हो सकते हैं। वैसे alcipro tablet की वजह से लिवर डैमेज और एलर्जिक रिएक्शन होने की संभावना बहुत ही कम होती है, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में alcipro tablet की वजह से ये Side Effects हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि alcipro tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। alcipro tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर एल्सिप्रो 500 mg tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं और 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को डॉक्टर alcipro tablet को शरीर के वजन के हिसाब से 15 mg से लेकर 20 mg पर किलोग्राम पर डे के हिसाब से डोज को दो समान भागों में डिवाइड करके लेने की सलाह देते हैं। alcipro tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको alcipro tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि alcipro tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। alcipro tablet को लेने के बाद और alcipro tablet को लेने से पहले दो घंटे तक पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने वाली एंटासिड दवाओं का सेवन नहीं करना चाहिए। alcipro tablet वायरल इन्फेक्शन होने पर जैसे जुकाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है, इसलिए एंटीबायोटिक दवाओं को तभी लेना चाहिए जब जरूरत हो। बार-बार या बिना जरूरत के एंटीबायोटिक दवाओं को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और ऐसी स्थिति में इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए आपके डॉक्टर को दूसरी एंटीबायोटिक दवा देनी पड़ सकती है। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए alcipro tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए alcipro tablet का सेवन करना सुरक्षित है। वैसे alcipro tablet मां के दूध में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है, लेकिन इसकी वजह से दूध पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्ट्स नोटिस नहीं किए गए हैं। alcipro tablet को लेते समय स्तनपान करा रही महिलाओं को बच्चे में alcipro tablet की वजह से होने वाले साइड इफेक्ट्स को नोटिस करते रहना चाहिए। यदि किसी बच्चे को दस्त होते हैं या त्वचा पर रैशेस होते हैं तो स्तनपान करा रही महिलाओं को तुरंत ही डॉक्टर से सलाह लेकर alcipro tablet को बंद कर देना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका alcipro tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।